Jay Hind doston, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे इकाई टू। इसके पहले हमने इकाई एक में बात किया था, आपको हम बोल रहे थे कि यदि आप लोग हमारे पांच वीडियोस, पहला वीडियो हमने दे चुके हैं कल ही और आज ये वाला वीडियो आने वाला है, यदि देख लेते हैं तो बत्तीस अंक एकदम पक्के हो जाएंगे, एक भी अंक इससे कम हो जाएंगे तो बताना। जो आपके आते हैं प्रश्न आगे के बत्तीस अंक बहुविकल्पी वाले, यदि आप लोग उनको गलत कर दिए तो समझ लीजिए आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि उसमें नंबर एक भी परसेंट करता नहीं है, पूरे पूरे बत्तीस को बत्तीस मिल जाते हैं। और ये सीरीज चल रही है और यदि जो मैं आपको जो काम दिया करता हूँ, यदि आप उस काम को भी करते चलते हैं तो आपको अस्सी में से अस्सी लाने से कोई नहीं रोक सकता। क्या अस्सी में से अस्सी लाने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए आप लोग अपनी पढ़ाई को लगातार जारी रखिए और वीडियोस को देखते रहिएगा। और मैं बीच बीच में आपको टास्क भी दिया करता हूँ। कल की वीडियो में केवल दो बच्चों ने टास्क को कंप्लीट किया था, हैशटैग टू लिखकर दो बच्चों ने काम को कंप्लीट किया था। बाकी आज मैं कुछ काम दूंगा, आप लोग देखिएगा। और आप ये आप लोग अंत तक रुकते हैं तो आपका मकसद क्लियर है कि आप भी चाहते हैं कि आपका नंबर अस्सी में अस्सी आ जाए और हिंदी में आप टॉप कर जाएं। इसी प्रकार से सभी विषय कराऊंगा, बस आप लोग पहले हिंदी को अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रहिएगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, एक अंक वाले प्रश्न है ना। देखिए सही विकल्प को चुनकर लिखना है। सबसे पहले देखिए सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य है, सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य हमारा क्या है, तो अपना है रामचरितमानस। क्या बच्चों, रामचरितमानस जो है सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य है। रामचरितमानस महाकाव्य के रचयिता है, तो रामचरितमानस महाकाव्य के रचयिता हमारे कौन है, तुलसीदास जी हैं। तुलसीदास जी ने क्या लिखा, रामचरितमानस महाकाव्य को लिखा है, ठीक है। रौद्र रस का स्थायी भाव होता है, तो रौद्र रस का जो स्थायी भाव होता है हमारा क्रोध होता है। क्या होता है, क्रोध होता है। रौद्र रस का स्थायी भाव हमारा क्या होता है, क्रोध होता है भाई। अब देखो दोहा छंद में मात्राएं होती है, तो दोहा छंद में हमारी चौबीस मात्राएं होती है। कितनी, चौबीस मात्राएं होती। दोहा छंद में हमारी चौबीस मात्राएं होती है। चौपाई छंद के प्रकार, तो चौपाई छंद कितने प्रकार के होते हैं आप लोग जानते हैं। चौपाई छंद के प्रकार है, सॉरी चौपाई छंद का प्रकार हमारा क्या होता है, मात्रिक छंद होता है। क्या, मात्रिक छंद हमारा क्या होता है, चौपाई छंद का प्रकार होता है बच्चों। अगला देखो क्या है, श्रृंगार रस का स्थायी भाव है, तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव हमारा क्या होता है, रति होता है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव हमारा क्या होता है, रति होता है, ठीक है। अब देखो अबलव नस नसानी अब न नसौ पंक्ति में निहित रस भाव है, इसमें कौन सा रस है आपको बताना है, जिसमें कौन सा रस है, शांत रस है, ठीक है, ठीक है। आप लोग कर, अब लव नसानी अब नौ नसाहो, ये आपको मैं बताना था कौन सा रस है, तो यहाँ पर शांत रस है, ठीक है। अब रस के अंग या अवयव माने जाते हैं, रस के अंग या अवयव माने जाते हैं, तो आप बताइए रस के अंग कितने माने जाते हैं, तो रस के कितने अंग माने जाते हैं आप लोग बताइए, इस प्रश्न का जवाब दीजिए भाई। जो प्रश्न है बहुत ही तगड़ा प्रश्न है। तो रस के चार अंग माने जाते हैं। कितने अंग? चार अंग, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। शब्दालंकार के मुख्य प्रकार हैं। शब्दालंकार के मुख्य प्रकार कौन से हैं आप लोग बताइए। अनुप्रास, यमक, श्लेष। अनुप्रास, यमक, श्लेष आपका किसका है? शब्दालंकार के मुख्य प्रकार है, अनुप्रास, यमक, श्लेष। ठीक है, अब छंद के प्रमुख तत्व माने जाते हैं तो छह तत्व माने जाते हैं। कितने? छह। किसके? छंद के प्रमुख तत्व कितने माने जाते हैं? छह माने जाते हैं। ठीक है, तो आप लोग इसे कर लीजिएगा। अब देखिए अगला प्रश्न क्या दूसरा है, रिक्त स्थान में सही शब्द चुनकर लिखिए। रिक्त स्थान में सही शब्द चुनकर लिखिए। देखो क्या, रंगमंच पर अभिनय यदि देखकर रसा मुक्त हो, रस देखो रस रस अनुभूति करने वाला कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? रस, रस को क्या करने वाला क्या कहलाता है आप लोग बताइए। दृश्य को देखकर दृश्य काव्य कहलाता है। क्या कहलाता है? दृश्य काव्य। रंगमंच पर अभिनय आदि देखकर रस अनुभूति करने वाला, ठीक है, कराने वाला, कराने वाला क्या कहलाता है? दृश्य काव्य कहलाता है। ठीक है, चौपाई छंद में मात्राएं होती है। चौपाई छंद में हमारी कितनी मात्राएं होती है? तो चौपाई छंद में हमारी सोलह मात्राएं होती है। कितनी? सोलह। ठीक है, अब देखो क्या है, कामायनी है, तो कामायनी हमारा क्या है? तो आप सभी जानते हैं कामायनी हमारा क्या महाकाव्य है। कामायनी क्या हमारा महाकाव्य जयशंकर प्रसाद जी द्वारा लिखा गया है। ठीक है, कामायनी हमारा क्या है? महाकाव्य जयशंकर प्रसाद जी द्वारा लिखा गया। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म कहलाते हैं। तो काव्य की जो शोभा बढ़ाते हैं हम लोग अलंकार कहते हैं। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म हमारे क्या कहलाते हैं? अलंकार कहते हैं। जिनके प्रति, ध्यान लीजिएगा, जिनके प्रति स्थायी भाव उत्पन्न हो, जिनके प्रति स्थायी भाव उत्पन्न हो कहलाता है। जिनके प्रति स्थायी भाव उत्पन्न हो तो उसे हम अलंबन कहते हैं। क्या? अलंबन कहा जाता है, जिनके प्रति स्थायी भाव हमारे उत्पन्न हो। ठीक है, श्राव्य काव्य के भेद होते हैं। श्राव्य काव्य के भेद हमारे तीन भेद होते हैं। कितने? तीन। ठीक है, अब देखो क्या है, रमणीयार्थ प्रतिपादका शब्द काव्यम की परिभाषा किसने दी थी? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आ भी चुका है, तो भरत मुनि ने दी थी। किसने? भरत मुनि जी ने। अब देखो क्या है, रसीम रथी, रसीम रथी खंड काव्य की रचना की है। रसीम रथी खंड काव्य की कवि किसने की है? कवि दिनकर जी ने की थी। क्या? कवि दिनकर जी ने की थी। चलो ठीक है, कर लीजिएगा। अब जिस काव्य में अगले व पिछले गद्यों का पारस्परिक संबंध न हो उसे क्या कहते हैं? उसे मुक्तंग काव्य कहते हैं। क्या? मुक्तंग काव्य कहते हैं। मतलब आगे पीछे से कोई लेना देना नहीं, ठीक है, उसका खुद का खुद अर्थ निकालता है, उसे मुक्तंग काव्य कहते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या है, सही जोड़ी बनाना है बच्चों, यहाँ पर क्या करना है, अब आपको सही जोड़ी वाले प्रश्नों को ध्यान देना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या है, पृथ्वीराज रासो। अब पृथ्वीराज रासो एक क्या महाकाव्य है, पृथ्वीराज रासो जो है हमारा एक महाकाव्य है। संचारी भाव की संख्या हमारी कितनी मानी जाती है, तो तैंतीस मानी जाती है। कितनी? तैंतीस। संचारी भाव की संख्या हमारी कितनी मानी जाती है, तैंतीस मानी जाती है। महाकाव्य, महाकाव्य हमारा क्या, रामचरितमानस जो है महाकाव्य है, ठीक है। अब देखो क्या, शांत रस का स्थायी भाव तो निर्वेद होता है। अब क्या बच्चा, पंचवटी, पंचवटी हमारा क्या खंड काव्य है, ठीक है। तो आप लोग लिख लीजिएगा। एक प्रश्न आपसे पूछा जाता है, खंड काव्य और महाकाव्य में कोई तीन अंतर लिखिए, इसको आप जरूर सीख कर जाइएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब आगे देखिए क्या है, फिर यहीं पर मिलान करने वाला प्रश्न है, जिन कारणों से स्थायी भाव उद्दीप्त होता है, जिन कारणों से स्थायी भाव हमारे क्या उद्दीप्त होते हैं। समझिए ये जो प्रश्न आप देख रहे हैं, ये प्रश्नों को थोड़ा यदि आप दिमाग लगाएंगे, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं कहते मैं, थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं पूरे प्रश्नों को आप सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो आप लोग क्या कीजिए, स्वयं से सॉल्व करने की ज़्यादा कोशिश किया करें, ठीक है। जैसे अब देखिए, अब यहाँ पर देखिए क्या है, जहाँ पर नायक नायिका के मिलना को वहाँ पर श्रृंगार रस होता है, ये बात तो सही है। अब देखो हिंदी का सबसे अधिक लोकप्रिय महाकाव्य क्या है, तो रामचरितमानस है, आप सभी जानते हैं। अब रागात्मक की प्रधानता वाले मुक्तक होते हैं, तो आप सभी जानते हैं, गेय मुक्तक कर दीजिए। अब देखिए उद्दीपन विभाव, तो यहाँ पर उद्दीपन विभाव हो जाएगा क्या, जिन कारणों से स्थायी भाव उद्दीप्त होता है उसे उद्दीपन विभाव कहते हैं। और सकेत, तो सकेत किसने लिखा था, मैथिली शरण गुप्त जी ने लिखा था। इस प्रकार से आप आसानी से मिला सकते हैं, बस थोड़ा देखिए जो जो आपको आ रहा है पहले उसको उसको आप मिलाते चलिए, अब जो नहीं आ रहा उसको जो बचे उसमें मिला दो, आसान है यार, इतना आसान कुछ नहीं हो सकता ना। चलो ठीक है, तो कर लीजिएगा, ये वाला हो गया क्लियर। एक बार फिर से करा दें क्या, चलो करा देते हैं। जिन कारणों से स्थायी भाव उद्दीप्त होते हैं उसे क्या कहते हैं, उद्दीपन विभाव कहते हैं। नायक नायिका के मिलन हमारा श्रृंगार रस होता है। हिंदी का सबसे लोकप्रिय महाकाव्य रामचरितमानस है। अभी का रागात्मक की प्रधानता करने वाले मुक्तक क्या होते हैं, गेय मुक्तक होते हैं। और सकेत के रचनाकार हमारे क्या, मैथिली शरण गुप्त है। इतना आसान था, कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर दस प्रश्न यहाँ पर है, इनको भी समझिए, एक वाक्य में उत्तर देना है आपको, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या है, सबसे पहले क्या है, नायक के संपूर्ण जीवन का चित्रण किस काव्य में मिलता है, तो नायक के संपूर्ण जीवन का चित्रण हमारा किस काव्य मिलता है, महाकाव्य मिलता है। किसमें, महाकाव्य में मिलता है। तो ठीक है, आप लोग कर लीजिएगा महाकाव्य। अब देखो क्या है, जिन काव्य में एक ही सर्ग होता है उसे क्या कहते हैं, खंड काव्य कहते हैं। क्या कहते हैं, खंड काव्य। तो एक बहुत बड़ा अंतर मिलकर आ रहा है यहाँ पर, समझ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, बहुत बड़ा अंतर। खंड काव्य और महाकाव्य में अंतर क्या है, महाकाव्य में क्या होता है, नायक के संपूर्ण जीवन का चित्रण होता है, लेकिन खंड काव्य में क्या होता है, इसमें एक ही सर्ग का चित्रण होता है। क्या, एक ही सर्ग का, ठीक है। इसे आप समझ लीजिएगा, इस तरह से आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है ना।
अब देखो, आश्रय के चिंत में उत्पन्न होने वाले अस्थिर मनोविकार को कहते हैं, क्या कहते हैं? संचारी भाव कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? संचारी भाव कहते हैं। आप लोग लिख लीजिएगा, संचारी भाव कहते हैं, संचारी भाव कहा जाता है। ठीक है, तो आप लोग इसे क्लियर कर लीजिएगा। चलो नेक्स्ट देखो, जहाँ नायक नायिका के विरह का वर्णन होता है वहाँ पर कौन सा रस होता है? तो यहाँ पर होता है क्या? वियोग श्रृंगार होता है बच्चों। क्या? वियोग, कर लीजिएगा, वियोग श्रृंगार, वियोग श्रृंगार होता है भाई, वियोग श्रृंगार आप लोग कर लीजिएगा। वियोग श्रृंगार कहाँ पर होता है? जहाँ पर नायक नायिका का मिलने मिलने का वर्णन होता है वहाँ पर क्या सहयोग श्रृंगार होता है। जहाँ पर बिछाड़ने की बात कर दी या फिर विरह की बात कर दी, जहाँ पर वियोग श्रृंगार होता है। ठीक है, तो आप लोग इसे कर लीजिएगा। चलो यहाँ तक क्लियर हो गया। पांचवा नंबर देखो है, स्थायी भाव जगाने या उद्दीप्त करने वाले आश्रय की शारीरिक चेष्टाएं क्या कहलाती हैं? तो शारीरिक चेष्टाएं जो हमारी होती हैं क्या कहलाती है? तो आप सभी जानते हैं उद्दीपन विभाव कहलाती है। क्या कहलाती है? उद्दीपन विभाव कहलाती है। ठीक है, उद्दीपन विभाव कहलाती है। ठीक है, तो इसे भी आप क्लियर कर लीजिएगा। क्लियर होता है। चलो नेक्स्ट की बात करते हैं। अब हम नेक्स्ट की बात करते हैं। यहाँ तक ये क्लियर, यहाँ तक ये क्लियर। अब यहाँ देखिए, वर्ण मात्रा यति आदि से नियोजित शब्द रचना को छंद कहते हैं। क्या कहते हैं? छंद कहते हैं। ठीक है, तो आप लोग इसे रट लीजिएगा। छंद की डिफिनेशन भी आपसे पूछा जाता है कि छंद क्या हो, तो आप बताइएगा वर्ण मात्रा यति आदि के नियोजित शब्द रचना को छंद कहा जाता है। ठीक है, स्थायी भाव से उत्पन्न होने के, देखो स्थायी भाव के उत्पन्न होने के कारण को क्या कहते हैं? स्थायी भाव जो उत्पन्न होते हैं इनके कारण को क्या कहते हैं? इनके कारण को विभाव कहते हैं। क्या कहते हैं? विभाव कहते हैं। ठीक है, तो आप लोग इसे कर लीजिएगा भाई। चलो आ जाओ आगे। वात्सल रस के अलावा रसों की संख्या कितनी मानी जाती है? वात्सल रस के अलावा रसों की संख्या हमारी कितनी मानी जाती है? तो नौ मानी जाती है। कितनी मानी जाती है? नौ मानी जाती है। ठीक है, तो वात्सल रस की संख्या कितनी मानी जाती है? सॉरी, रसों की संख्या कितनी मानी जाती है? नौ मानी जाती है, वात्सल रस को छोड़कर। अब श्री कृष्ण के सुन सुन बचन अर्जुन क्रोध से जलने लगे, इसमें कौन कौन सा रस विद्यमान है? इसमें यार देखो वीर रस विद्यमान है। क्या? वीर रस। यहाँ पर क्या वीर रस विद्यमान है। चौपाई छंद में कितनी मात्राएं होती है? सोलह सोलह मात्राएं होती है। कितनी कितनी? सोलह सोलह मात्राएं होती है। ठीक है, जिसे आप कर लीजिएगा। तो यदि आप लोग यहाँ तक आ चुके हैं तो आप सभी को तो सबसे पहले कंग्रेचुलेसन। अब मुझे कैसे पता चलेगा आप लोग यहाँ तक एंट्री कर चुके हैं? तो आप लोग लिखिएगा हैश टैग, हैश टैग चार लिख दीजिएगा। क्या? हैश टैग चार। यदि आप लोग यहाँ तक पहुँच चुके हैं तो हैश टैग फोर जरूर लिख कर जाइएगा। क्यों? क्योंकि हमें भी पता चले कि आप में से कितने लड़के जो पढ़ने वाले हैं और कितने हैं जो नहीं पढ़ने वाले हैं। यदि आप पढ़ने वाले हैं तो हैश टैग फोर लिख कर जरूर जाइएगा। ठीक है, तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, विनती है, कह लीजिए रिक्वेस्ट विनती जो भी आप कहना चाहें कह लीजिए, आप लोग इसमें रुक कर जाइएगा यहाँ तक, ठीक है। चलो ठीक है ना, क्लियर है भाई, हैशटैग फोर जरूर लिख दीजिएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं तो नेक्स्ट हमारा है, देखो क्या है, देखो संख्या पाँच है। अब देखो क्या सत्य और असत्य बताना है। अब देखो क्या है, प्रबंध काव्य में पूर्व पूर्वपरा संबंध नहीं होता, ये बात सही है। हाँ ये बात तो, ये बात तो सही है बच्चों, क्या ये बात तो सही है। अब देखो अस्थिर मनोविकार को स्थायी भाव कहते हैं, ये बात बिल्कुल गलत है, ठीक है। अब आगे जो क्या है, विवाह अनुभाव एवं संचारी भाव के सहयोग से रस की निष्पत्ति होती है, ये बात तो राइट है भाई, ठीक है। करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है, क्या ये बात सही है? तो हाँ ये बात तो सही है। अब देखो क्या, अनुराग तड़ग में, अनुराग तड़ग में भनु उदय में उपमा अलंकार है, क्या ये बात सही है? चौथे में देखिए आप लोग, क्या चौथा नहीं पांचवें में देखिए, पांचवें में, पांचवा है ना, पांचवें में ये वाला अलंकार है तो ये गलत बात है, नहीं है। रामचरितमानस का प्रमुख छंद चौपाई है, क्या ये बात सही है? तो हाँ ये बात सही है। अब देखो विभत्स रस का स्थायी भाव जुगुप्सा होता है, क्या ये बात सही है? ध्यान दीजिए, हाँ ये बात तो सही है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति होता है, हाँ ये बात भी सही है। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पर खंड काव्य मुक्तंग काव्य का एक भेद है, ये बात बिल्कुल गलत है, प्रश्न आ चुका है, ठीक है। अब महाकाव्य प्रबंध काव्य का एक भेद है, ये बताइए कौन सा आपका सही लगता है आपको? हाँ ये वाला सही है भाई, चलो ठीक है, क्लियर होता है सभी को, ठीक है, तो सब लोग क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है ना। चलो आ जाओ, अब देखो क्या है यहाँ पर, निम्नलिखित प्रश्नों के एक शब्दों में उत्तर देना है, ठीक है। तब अब आपका ये काम है, अब आप लोग इस काम को पूरा करिएगा, ठीक है। हम इसका वो क्या बोलते हैं PDF आपको बहुत जल्दी प्रोवाइड करा देंगे, आप लोग इसे सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिए पूरे प्रश्नों को, आप लोग देख लीजिए, फिर आप लोग हमें एक बार बता दीजिएगा। टोटल ज़्यादा प्रश्न नहीं है, बस यहाँ पर देखिए ये पांच प्रश्न हैं और उसके बाद चौदह अठारह प्रश्न हैं, इसे आप लोग कर लीजिएगा, देख लीजिए एक बार आप लोग। सत्रह पहले दस ले लीजिए फिर इसका, ठीक है। चलो तो फाइनली आप लोगों ने अंत तक आ ही गए हैं, तो आप लोग थोड़ा अपनी नॉलेज को जान लीजिए। मैं बता दूं जो बच्चे यहाँ तक आ चुके हैं उनको यार बता दूं कोई नहीं रोक सकता, क्या कोई नहीं रोक सकता अस्सी में अस्सी अंक लाने से। देखो मेरा मकसद है नहीं कि मेरे वीडियो पर व्यू जाएं और मेरे को लाइक मिले शेयर मिले, ये तो मैं कतई नहीं कहता अपने वीडियो में जल्दी से, बस लास्ट में आप लोग को बोल देता हूँ। बस मेरा मोटो ये है कि आप लोग अच्छे से तैयारी करें और जिस दिन आपका अच्छा अंक आ जाएगा उस दिन हमें बहुत बड़ी, हमें बहुत गर्व होगा, ठीक है। तो इसलिए आप लोग मेहनत करिए, ठीक है, और अच्छी मेहनत करिए जिससे कि अच्छा अंक आ जाए। चलिए अब आप लोग यहाँ तक आ चुके हैं तो हैश टैग सोल्यूशन लिख दीजिएगा, बस हैश टैग सोल्यूशन भाई सभी लोग लिख दीजिएगा, एक भी सेकंड नहीं लिखे लिखने में, लेकिन आप जब लिख कर जाएंगे आपको इतनी अंदर से इतनी गर्व महसूस होगी, अब मैं क्या बताऊं। सोल्यूशन, ठीक है, हैश टैग सोल्यूशन, इतना ज़रूर लिख के जाएगा। यदि आपको लिख कर जाते हैं आपको गर्व अंदर से महसूस होगा कि आप वहाँ पर अपना एक अपना एक पहचान छोड़ कर आए क्या हैशटैग सोल्यूशन, कि हम लोग वीडियो के अंत तक बने रहे हैं और अपना मकसद पूरा करके गए हैं, ठीक है। चलिए लाइव चैट में कोई कमेंट नहीं करेगा, उसमें आप लोग जब वीडियो खत्म हो जाएगी तब आप लोग एक एक कमेंट छोड़ कर जाइएगा, ठीक है। तो हम लोग मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद जय भारत। हाँ हाँ हाँ, और एक आवश्यक सूचना, आप लोग वीडियो को लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें और चैनल को नया हो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पर रियल पेपर भी मिलेगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद जय भारत।